चलो देखो बच्छे कोल्ड वार करना है मैं पीडियाप तुम लोग को मैंने ग्रूप पर ही बेज दीती बच्छे ठीक है ना तो पीडियाप जो है बच्छे वो ग्रूप पर ही है बच्छे जलो प्रोपट ही है स्त even है बच्छे कर बच्छे है थाउआ सिधन oluş है we ए 10 कóि घो प्रूप यू झाल झाल जो एक वर्ड है जो वर्ड है बच्छे यह वर्ड काफी फेमस हुआ था बच्छे वाटर लिप मैन के बज़े से और इस वर्ड का यूज जो किया जाता है बच्छे यह यूज कौन करता है बर्नार्ड बरूच फॉस्टली वर्ड वर्ड जो यूज किया गया था वह किया था बर्नार्ड बरूच ने लेकिन यह वर्ड जो है वह काफी फेमस जो हुआ था बच्चे वह वाटर लिप मैं के बज़े से वह था तो अगर कोशन्स आता है कि बर्नार्ड बरूच ऑप्षण में टिक करना है फेमस दो वाटर लिप मैं ऑप्षण में क्या करना पड़ेगा टिक करना पड़ेगा तो यह चीज एक तो ध्यान में रखना है अब एक चीज हमें यहां पी यह देखना होता है कि जो cold war है cold war का origin कैसे होता है जो cold war है इसके उत्पत्ति कैसे होई cold war जो है वो ऐसी क्या चीज़ें होई जिसके बज़ा से cold war जो है वो क्या होता है originate होता है उसके reasons हमें पता होने चाहिए कैसे क्या क्या चीज़ें होई international politics में international relations में जिसके बज़ा से cold war जो है वो क्या होता है start होता है वह कई रीजन्स देते हैं वाइड़ वार के स्टार्ट होने के पीछे मतलब कुछ ने बोला कि 1945 से पहले ही river जो है वह क्या हो चुका था स्टार्ट हो चुका था कुछ का कुछ यह बोलते हैं कि को दो आरके जो स्तार्टिंग होती है वह 1949 से शुती है अब reason है बचे कि cold war की जो जैसे cold war जो है वो start हो रहा है world war second के finished होने के बाद और जैसे world war second finished होता है बचे तो world में two super powers countries थी एक US सार था और दूसरा तुमारा US था दोई super power countries बची थी Britain, France, Italy, Germany, Astia, Persia ये पूरी country एक तरसे क्या हो चुकी थी collapse कर चुकी थी मतलब ये अब एक super power countries के form में नहीं थी इसे first world war में super power जो countries थी super power जो countries हैं उसमें हम इनी को देखते है ब्रिटेन को, France को, Italy को, Germany को, Astia को ये सारी क्या है, super Japan है, super power countries है जहांके power आप balance आप जो power है बच्चे वो इनी countryों के बीच में क्या था डिस्टिब्यूट था लेकिन जैसे second world war जैसे ही खतम होता है बच्चे वैसे ही ये देखा जाता है बच्चे कि सिर्फ वर्ड में यानि इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, इंटरनेशनल रिलेशन में टू सूपर पावर कंट्रीज है बच्चे ठीक है ना, टू सूपर पावर कंट्रीज है बच्चे USSR और USA बच्चे कुछ थिंकर्स ये बोलते हैं कि एक्चली कोल्ड वार जो था ना, वो 1941 से ही स्टार्ट हो चुका था बच्चे 1941 से ही कोल्ड वार स्टार्ट हो गया क्यों बोलते हैं बच्चे उसका रीजन यह है बच्चे कि तुम देखो कि 1941 से पहले USSR और जर्मनी के बीच में ट्रीटी साइन की गई थी जिसमें जर्मनी USSR पे अटैक नहीं करेगा लेकिन जर्मनी ने उस ट्रीटी को तोड़ते हुए USSR पे 1941 पे क्या कर दिया अटैक कर दिया जब 1941 पे अटैक कर दिया तो जो इलाइस कंट्रीज थी बच्चे उसमें इलाइस कंट्री में ब्रिटेन भी था ठीक है फ्रांस भी था USSR भी था बाद में तुम देखोगे कि 1941 में Second World War में US को भी आड होना पड़ा जब पल्भर पर अटैक जपान ने किया जपान पे पल्भर ने जब अटैक किया तब जाकर US जो है बच्चे वह Second World War में आता है अगर पल्भर पर अटैक नहीं होता तो हो सकता था US जए वह Second World War में आता हुए भी तो actually क्या था कि USSR जो था तो जो UACSR side में front था ना उस पर क्या हो रहा था UACSR तो लड़ रही थी जर्मनी के साथ लेकिन जो दूसरा front था उस पर अभी allies countries front को जर्मनी के लिए open करी नहीं रही थी यानि जो allies countries थी वो चारी थी कि जर्मनी की allies country हैं पहले उनको finish कर लें फिर जर्मनी के लिए हम second front गया क करें यहीं पर UACSR के दिमाग में यह आना शुरू हुआ कि जो allies country हैं वो हमें support नहीं कर रही है तो एक सक जो है बच्चे जो संका होता है जो एक सक पैदा होना शुरू होता है यह सक कहीं ने कहीं जो एक सक है जो एक मित है उसमें क्या किया था cold war की एक तरह से क्या कर देती यह starting कर देती है तो कुछ thinkers तो यह बोलते हैं कि cold war का जो start है होने का reasons जो था वो यह भी था कि अगर 1941 में Germany के लिए allies countries दोनों front पे अगर लड़ना शुरू कर देती हैं तो यह से सार को उतना नुकसान नहीं होता क्योंकि इस सार को नुकसान हो रहा था तो कहीं ने कहीं एक य यह पहले ही बार ऐसा हुआ था कि दो आइडालोजी एक साथ प्लेटफॉर्म पे एक सिंगल कॉमन प्लेटफॉर्म पे आ चुकी थी वच्छे यह सारी कंट्रियां जो थी वह capitalism थी बृतेन फ्रांस यूस यह capitalist countries नहीं जो था वह communist countries था किसी ने कभी ऐसा सोचा ही नहीं था वर्ड में कि दोनों countries एक साथ आ सकती है ऐसा भी कोई group बन सकता है international politics में जो बहुत ज़्यादा एक तरह से क्या था uncertain था बच्छे तो इतनी uncertainties में बच्छे अगर कोई platform create हो रहा है तो आपर हर समय सक होगा कि यह support नहीं कर रहा है मैं किस तरीके से fight करूंगा किस तरीके से य यह सक जो है बच्छे वो कहीं नहीं कहीं cold war को क्या तरसा start करता है दो तरह के war होते हैं बच्छे एक तो हम physically आमने सामने होकर लड़ रहे हैं जिसको आप normal war बोलते हैं जहां दोनों countries की सेना है आ चुकी है और आपस में लडाई कर रहे हैं तो यह एक normal war है और एक war जो है मादब के अंदर लड़ा जा रहा था बच्छे क्योंकि हर country जो थी बच्छे वो यह चाह रहे थी मतलब चाहिए U.S.S.R हो और U.S. हर country अपने आपको superpower के form में present करना जा है तो जो cold war है बच्छे इसमें आमने सामने का war नहीं है दो ideology है जिनके बीच में conflict चल रहा है और conflict जो लेकिन conflict जो है वो कभी feminist नहीं होता है बच्छे तो cold war जो है मतलब दो तरह कि जब ideology के बीच में अगर हमें conflict देखने को मिलेगा तो उस conflict को हम लोग journalists क्या बोलते है बच्छे cold war यह physically लड़ा नहीं जाएगा बच्छे यह हम जो लड़ रहा है बच्छे वो एक दिमाग की पराना चा रहा है सूपर पावर बनना चा रहा है तो इस conditions को कुछ scholars में cold war को लड़ा है clear है इतनी चीज़ है cold war के बार दूसरी चीज़ें बच्छे ठेक है यानि cold war के लिए और भी चीज़ें responsible है बच्छे जैसे 1945 में बच्छे तुम देखो गे न यह आल्टा conference हुआ था ब participate किया था स्टालिन ने भी participate किया है बच्छे ठेक है और तुम्हारा Roosevelt ने भी participate किया था बच्छे यालटा conference लेकिन यालटा conference में यह जो तीनोh countries अब आती है तो यह सिसार्फो बहुत ज्यादा उमीद थी कि madam선 & Electon conference के अंदर मुझे कि यहाँ पर जर्मनी या बाकी की जो enemies countries ने वहाँ पर demokratical तरीके से गौर्मेंट क्या किया जाएगा फॉर्म किया जाएगा उस पर SSR ready हो चुका था कि ठीक है वहाँ पर एक democratical तरीके से गौर्मेंट फॉर्म होंगी लेकिन एक्चुली ऐसा हुआ नहीं होचे है वहाँ पर YSSR ने communist approach पर जबरदस्ती government form करना क्या कर दिया, शुरू कर दिया, Yalta conferences के बाद, तो ये भी कुछ लोग बोलते हैं कि Yalta conferences में जो promises हुए थे, उस promises को किसी ने भी सही तरीके से निभाया नहीं, इस वजह से भी माना जाता है कि origin of the cold war है, अगर Yalta conferences में सभी countries अपने commitment अगर stay करती हैं, तो हो सकता है कि cold war की starting ना हो, लेकिन cold war बच्चे वह start हुआ, ठीक है, और तुम देखोगे बच्चे कि cold war है बच्चे, वह लगभग second world war के just 5 वर्स बाद start हो गया था, बच्चे, यानि कहने का मतलब Yalta conferences में जो commitment थी, उस commitment को किसी ने भी importance नहीं दिया, USSR ने भी importance नहीं दिया, और जो आपका Britain, France और US जो है बच्चे, वह भी उसको बहुत ज्यादा importance नहीं देती, यह चीज है, हाँ, बच्चे, हाँ, इवन चार्टर साइन है, सेंस फ्रेस को है, याल्टा का, जैसे सेंड, याल्टा conference में सौरी ये veto power दिया गया था, जो veto power का decisions लिया गया था, बच्चे, वह याल्टा conference में है, बच्चे, यानि five superpower जो countries है, जो second world war को जिन्होंने जीता है, तो veto power का decision जो है बच्चे, वह याल्टा conference में लिया किया, सेंड फ्रेंसिस्को में चार्टर इवन साइन होगा था, veto power का decision याल्टा conference में लिया था, यह ध्यान में रखना, कि paper में हो सकता है, पूछे भी ले, कि अच्छा, जो इवन चार्टर है, वह signature ही, मतलब, original countries, original member countries, हम इसको चार्टर में साइन किया था, जो 53, कितनी है, 43, 53 होगी न, 51 जो countries है बच्चे, वह आती है, और याल्टा conference में जो है, बच्चे, decisions जो लिया गया था, बच्चे, वो decisions लिया गया था, बच्चे, वो decisions लिया गया थे, बच्चे, V2's power का, और 45 में जनलिस क्या होता है, World War स्टाट हो जाता है, कि US ने atomic test में success उसे मिल चुका था, उसने atomic weapons का second world war में क्या कर दिया, यूज कर दिया, और इस second world war में जो उसका atomic weapon का use करना, सभी world की previous super power countries में एक fear को क्या कर देता है, produce कर देता है, USSR सोचा ही नहीं था कि US ऐसा कर देगा, यानि US ने अगर atom bombs का use कर देता, जब इस सभी को पता था, कि Japan कुछ दिन में surrender कर देगा, ये situations आ चुकी थी, वो बहुत time तक नहीं, मतलब अगर कुछ time तक और ये allies country अगर pressure बनाती ना, तो Japan war में surrender कर देता, लेकिन अमेरिका को बहु जैसे ही उसे atom bombs power मिले, उसने atom bomb में, जैसे atom nuclear weapons उसके success हुए बच्चे, test success हुआ, तुरंत उसने nuclear weapons का क्या किया, use किया, और जैसे ही nuclear weapons का उसने use किया ना बच्चे, USSR के लिए सबसे ज़्यादा fear हो गया, अब USSR ने पूरी economic development को छोड़ कर, उसने पूरा focus कर दिया कि कि किस तर world politics में arms race start हो जाता है बच्चे, यानि रसिया ने अब ये छोड़ दिया कि मुझे अपनी economy को restructured नहीं करना है, पूरा जितना भी resources है, उन resources को मुझे खर्च करना है nuclear power को gain करने के लिए, और finally 1949 आते आते ना बच्चे, रसिया के पास भी जो ये सिसार था बच्चे, वो भी nuclear power और nation state के form में आ जाता है, तो ये कुछ healthy conditions हैं वच्चे, जैसे में माना जाता है कि cold war जो है, वो क्या होता है, start होता है, कुछ लोग ये भी बोलते है, एक तो ये reason है, कुछ लोगों ने ये भी बोला कि Germany के हारने के वज़ा से vacuum create हो गया, जर्मनी हार चुका था, तो जर्मनी जब हार चुका तो जो एक खाली place वहां पे बन रहा है, उसको कोई ने कोई तो भरेगा, और ये vacuum जो था, उस खाली place को भरने के लिए दोनों countries आती हैं और यहां पे भी कुछ बोलते हैं कि इस बज़ा से भी conflict जो है, वो क्या होता है, start होता है, यानि vacuum को fill करना था बच्च कुछ thinkers ये बोलते हैं बच्चे, कि जो nuclear weapons का use किया गया बच्चे, second world war में, ये भी reason है, origin of the cold war बच्चे, और third था बच्चे, international relation में इन ठीक न, ideological differences, तो vacuum, ठीक न, nuclear weapons का use होना, और third था बच्चे, ideological differences, ये तीन ऐसे factor हैं बच्चे, जिसके बज़ा जैसे cold war की origin होती है, cold war जो है, वो क्या होता है, originate होता है, तो vacuum ध्यान में रखना है आपको, nuclear power of the nuclear weapons, जैसे ही nuclear powers गेन होता है बच्चे, एक reason ये हो सकता है, और third reasons ये है बच्चे, ideological conflict, जो एक ideological conflict था बच्चे, इससे cold war जो है, वो start होता है, ठीक है न, ठीक है न, ठीक है न, जैसे cold war, जो cold war है बच्चे, इसके लिए जो world, जो ये world है बच्चे, वो world जो काफी famous हुआ बच्चे, वो Walter Lippman है बच्चे, ठीक है न, ये world काफी famous हुआ, cold war को तुम diplomatic war भी बोल सकते हो, तो अगर paper में आया है कि diplomatic war क्या है, तो cold war जो है, उसी कौम लोग एक तरह से diplomatic war भी ब जैसे एक scholar है, flaming बच्चों ने बोला कि, जो cold war है, ये युद्ध अस्थल पे नहीं लड़ा जाता है, ये लोगों के दिमाग में लड़ा जाता है, तो cold war की situation कुछ ऐसी होती है, जनलिस हम war क्या करते हैं, कहां पे लड़ते हैं, जो war place होता है, वहां पे जाके दोनों countries या द बच्चे ये दिमाग में लोग लड़ते हैं, दिमाग में लड़ा जाता है, ब्रेन में लड़ा जाता है, फिस situation को अब जनलिस हम बोलते हैं, बच्चे, cold war ठीक है, अगर questions ही आता है, बच्चे, कि causes of the cold war, cold war के causes क्या हैं, तो इसमें कुछ points तुम लोग लिख सकते हों, causes of cold war में, पहला है बच्चे, inequitabilities of conflict, बच्चे, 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 बच् थेके नहीं नोट्स में नहीं होगा लिख लेना नहीं है उसमें हाँ कोल्ड बार नहीं मैंने भेज़े थे वो काई तुम लोगो और थर्ड नहीं था उसमें मतलब दिमाग से निकल गया एक नहीं उस बी 90s को जीज़ नहीं आम लोग शीस्टम थे नहीं कर रहते है आइडलोजीकल फैक्टर बच्छे यह तीन चीज़े हैं बच्छे एक नहीं आइडलोजीकल फैक्टर और एक और चीज़ हो सकता है बच्छे प्छी प्छे मिच्छ शस्थिक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् वार, ठृष्णा बैठ चुछ, पोस्ट वार, ऑब्जेक्टिव, किसीने छोड़ाता है, अच्छोच चला रगाता है, ठेक हैं, तो ये हमारे क्या हो गया बच्चे, कॉजे है, ठेक है, हाँ बच्चे, मैं एक मिनिट में है, कॉजेस ऑफ रगा, कोल्ड वार, सबसे पहला फॉस्ट पाइंट जो साख्षी होई है, इनकिटिबिल्टी ओफ कन्फिक्ट, इनकिटिबिल्टी ओफ कन्फिक्ट, सेकेंड है बच्चे, दध कंसेट अव वैक्यूम, थर्ड है बच्चे, आइडीलोजिकल फाक्टर्स, और फ और फिप्थ है बच्छे, डाइवर्जेंट पोस्ट वार आब्जेक्टिव बच्छे। तो यह 5 रीजन्स है बच्छे, ठीक है। यह 5 रीजन्स आपको ध्याम में रखने है। ठीक है अब एक एक चीज यहां पर समझ लेने हैं अच्छे फोड़ी फोड़ी सुचेथ है ठीक हराए एक चीज झाराए यहां पर समझ लेने हैं यहां पर समझ लेना है यहां ठीक है विच्छे देखो जो इन एक्क्विटिबिल्टीज अब कन्फिलिक्ट है विच्छे जैसे अगर हम सेकेंड वर्ड वार ले लेते हैं विच्छे तो सेकेंड वर्ड वार में युएस, सार, बृतेन और फ्रांस को विच्छे सबसे ज्यादा प्रॉब्लम किस से था वि जर्मनी और इटली से यही दो कंट्री से ज्यादा प्रॉब्लम्स था यानि जर्मनी और इटली इनहीं से प्रॉब्लम्स था बच्छे इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए क्या हुआ बच्छे यह सभी कंट्रीज क्या कर लेती हैं के लाइन्स क्रियेट कर लेती है जो कि इन countries के बीच बचे काफी differences है बचे एक तरफ ये countries जो है capitalist model को मानने adopt करने वाली है यानि capital जो capitalist model होता है बचे वहाँ पे political differences होता है बचे यानि पूरा political system ही अलग होगा communist जहां government होगी वहाँ single party system होगा पहले बाद दूसरी चीज़ है multiparty system वहाँ पे हो नहीं सकता है बचे राइट to freedom of speech जो होता है पूरी तरह से stop कर दिया जाता है खास तोर से कहां पे communist government के अंदर बचे और दूसरा जो capitalist countries होती है बचे वहाँ पे freedom, liberty, individualisms और federalisms इनको बहुत ज़्यादा importance दिया जाता है कि पूरा का पूरा political system में भी एक power up division होगा मतलब exeutives क्या करेगी judiciaries क्या करेगी legislature क्या करेगी यह पूरी तरह से क्या होता है divide होता है proper democracies देखने को मिलेगी periodic elections देखने को मिलेंगे बचे तो political differences होने के बाद भी बचे यह countries जो थी वो जर्मनी जापान और इटली को हराने के लिए एक platform पर तो आ गए corporate करना इन्होंने क्या कर दिया शुरू कर दिया लेकिन जनरली होता क्या है बचे कि कुछ time के बाद जैसे ही आप उन countries को अप हरा दोगे न वैसे ही वो corporation क्या हो जाता है खत्म हो जाता है उसे ही बचे inequitabilities of the conflict बोलते हैं बचे मतलब फायदे के लिए हम सब एक साथ हो जाएंगे जबकि हम different हैं लेकिन जैसे लग रहा है कि नहीं हम सभी का फायदा हो सकता है इन तीनों country को हराने से वैसे हम सभी उस platform पे एक साथ हाएंगे ज ऐसे ही वो corporation क्या हो जाता है खत्म हो जाता है तो इसी situation को बचे inequitabilities of the conflict बोलते हैं बचे the concept of vacuum मतलब Germany के हारने के बाद जो एक खाली space create हुआ बचे उसको vacuum बोला जाता है जैसे आप vacuum होता है ना कि vacuum कहीं create हो जाएगा तो ठीक एर पास नहीं होती है तो उस vacuum create ना हो बचे क्योंकि जर्मनी जो है उस जर्मनी पे अगर आपका control आता है बचे तो पूरा का पूरा आप इस्ट जर्मनी यानि इस्ट यूरोप पर आपको control मिलेगा पूरा का पूरा वेस्टन यूरोप आपके control में आ सकता है क्योंकि इस वेस्ट यूरोप में जाने के लिए जर्मनी ही एक रूट है बचे आप जर्मनी से ही वेस्ट यूरोप में जा सकते हो बागी आपके पास क वही जो प्लेन रूट होता है बच्चे जो प्लेन जो रोड होते हैं बच्चे वो क्या हो जाएंगा इस चाहिए तो अगर मुझे वेस्ट एवोप में जाना है तो मैं जर्मनी से ही जा सकता हूं या फिर वसीड रूट से मुझे जाना पड़ेगा बच्चे तो मुझे तो trade और जब commerce start होगा तो मुझे दोनों तरह के route चाहिए बचे surface भी चाहिए और water communication भी चाहिए तो उस condition में क्या होता है बचे कि कोई ने कोई countries होगी जो powerful countries होगी इस vacuum को fulfill करना चाहिए प्लस जो पुर्वी यूरोप है मतलब जो eastern यूरोप है बचे यूरोप है वो तुमारा ब्रिटेन और इन country के काफे nearest है तो वो चाहेंगे कि यहाँ पर existence मेरा हो तो इसी vacuum को fill करने में क्या हो जाता है बचे conflict start होता है तो ये भी एक reason माना जाता है इसे ही the concept of the vacuum बोलते हैं बचे clear है इस gap को fill करने के लिए conflict जाए क्योंकि east जो यूरोप था बचे वहाँ पर USSR चाहता था कि यहाँ पर form of the communist government communist government को क्या किया जाए यहाँ पर form किया जाए जो west Europe है बचे वहाँ पर liberal government होना चाहिए liberal democratical government होनी चाहिए तो उसके लिए US और बाकी की country जो है वो काम करना शुरू कर देती है बचे तो यह ideological political system में बहुत जादा differences होना क्या होता है एक conflict को क्या करता है बचे introduce करता है इसके बज़े से conflict जो है बचे वो क्या हो जाती है create हो जाती है क्योंकि अगर Germany मेरे control में आता है न बचे में पूरे Europe को control कर लूँगा Asia को control कर लूँगा और पूरा अफ्रीका मेरे को क्या हो सकता है control मिल सकता है Germany को अगर control में कोई country कर लेती है उसको बहुत बड़ा एक market मिलता है जिससे कि वो अपनी economy को double up करके superpower बन सकता है जैसे आफगानिस्तान अगर किसी superpower के control में आ जाती है तो पूरा उसको Central Asia मिल गया ठेक है न Central Asia उसके control में आएगा South Asia, East Asia और पूरा West Europe उपर का गया बच्चे अफ्रीका आ गया तो इतने बड़े market पर अगर आपका control create हो जाता है बच्चे तो simply अब बहुत बड़े एक superpower countries के form में आप आ सकते हैं बच्चे तो जर्मनी को control करने का purpose यही था बच्चे जैसे ही वेसे सार को यह चीज़ पता चली कि नहीं जर्मनी पे capitalist system आ सकता है तुरंत जर्मनी को क्या कर देता है बर्लिन में ब्लॉकेट कर देता है मतलब अभी इस टी रोप से लोग पस्चिम यानि वेस्ट यूरोप के तरफ जाई नहीं सकते हैं तो यह जो ब्लॉकेट आप दा बर्लिन है इसको भी रीजन माना जाता है बच्चे कोल्ड वार का अगर वो ब्लॉकेट नहीं करता है इसी को चर्चिल ने कर्टेन आप दा वाल्स बोला था बच्चे एक लोहे की पूरी दिवार खड़ी कर दी क्योंकि उसमें फैंस लगा दी है तो कुछ लोग क्या होगे इस टीवरोप में त होता नहीं क्योंकि जो कॉमुनिस्स सिस्टम है ना बच्चे ठीवरिटिकली सुनने में बहुत अच्छा लगता है उसमें उतनी फास्ट ग्रोथ और डवलापमेंट नहीं होता है जितना फास्ट ली ग्रोथ और डवलापमेंट क्योंकि जो कॉमुनिस्स सिस्टम है तो equalities में क्या होता है बच्चे कि हम उन लोगों को भी opportunities देना शुरू करते हैं जो unmerited होते हैं लेकिन capitalism में importance किसको मिलता है ज्यादा तर merited लोगों को मिलता है तो East Europe में जो लोग जीन लोगों ने ये देखा कि बहुत तेजी से West Europe क्या कर रहा है डबलब कर रहा है तो लोग अब East Europe से निकल कर West Europe के तरफ जाना चाहते थे तो उसने पूरा का पूरा बर्लिन में ब्लॉकेट करी दिया था यानि फेंस लगा दिये गये थे लोग उस फेंस से नीचे से क्या हो रहे थे निकल रहे थे NCRT की किताबों में दिखाया भी होगा कि कुछ लोग इमेज हैं जहां पर फेंसे उसके नीचे से निकल रहे हैं उसी को बच्चे Curtain of Wall बोलते हैं एक लोहे की दिवार जो है Communist जो सिस्टम में उसने क्या कर दिया है फॉर्म कर दिय यह एक्सपार्ट बोलते हैं कि यह इसको भी देख सकते हैं दूसरी चीज़ें बच्चे जैसे हमने एक चीज़ उसमें लिखा था mutual suspicions actually क्या हुआ कि दोनों countries में तो काफी ideological differences है बच्चे बिचारधारा हैं अलब अलब हैं बच्चे यानि जो communist system होता है बच्चे वो capitalism को पूरी तरीके से finished करके ठीक है ना वहाँ पे communist system का क्या होता है formation होता है मतलब capitalism को पूरी तरीके से destroy करना उसके लिए capitalism को हम ठीक है ना मतलब blood revolutions को support ये लोग करते हैं communist जो है बच्चे ये blood revolutions मतलब जो क्रांती होगी उसमें blood बहाया जाएगा इस तरह के approach पे जो है वो काम करते हैं बच्चे communist दिक्कत क्या होई बच्चे जो ये ideological factors मैंने लिखा बच्चे यहाँ पे actually क्या है कि जब Lenin के द्वारा Russia में Russian revolution जो 1917 में होई बच्चे तो 1917 में जब Russian revolution होई न बच्चे Russia में revolution होई और वहाँ पे जब communist government आना शुरू हुआ communist government के लिए जब Russian revolution हुआ तो उस समय Russian revolution को दबाने के लिए बच्चे उसको suppressed करने के लिए अमेरीका ने intervene किया था बच्चे इसलिए Russia कभी भी इन countries के उपर उतना trust नहीं करता था बच्चे उसको कहीं नहीं कहीं क्योंकि जो Lenin के द्वारा revolutions लाया गया था बच्चे उस revolution को ठीक है ना जो white armies थी बच्चे suppressed करने की कोशिस की थी वहाँ पर तो ये जो एक suspicion है बच्चे ये suspicion ही बच्चे क्या करता है cold war को originate करता है मतलब platform पे तो हम एक साथ आ रहे हैं Germany के against हम मिल कर लड़ेंगे Japan के साथ मिल कर against लड़ा जाएगा Italy के against हम मिल कर लड़ेंगे लेकिन जो एक सक है न बच्चे वो सक दिमाग से निकल नहीं रहा है तो हम आपके उपर trust करी नहीं सकते हैं और कई situation होगी एक तो जो ये पूरी की पूरी Britain, France और US का जो Russian revolution को suppressed करने में जो इनका involvement था उसमें सक पैदा किया 1941 में Germany के against second front ये open नहीं कर रहे थे जल्दी उनकी अपनी एक condition से इसने भी सक को पैदा किया और उसी बीच में बच्चे US ने क्या कर लिया nuclear power exist कर लिया इसने क्या कर दिया cold war को start कर दिया तो ये कुछ reasons हैं जिसके वाज़े से हम बोलते हैं कि ये cold war की क्या होती starting होती और mutual suspicion तो समझ में आई गया कि जहां पर सक जो ऐसी जो चीज़ें बच्चे वो क्या हो रही हैं produce हो रही हैं तो ये चीज़ें हैं बच्चे दूसरी चीज़ें बच्चे divergence post war objective बच्चे जब war खतम हो गया तो जर्मनी के साथ किया क्या जाएगा ठीक है न objective क्या होगा बच्चे इस पर कोई clarities ठीक है न कोई clarities निकल के आई नहीं रही थी बच्चे कि अब war तो खतम हो चुका है ठीक है पूरी तरह से Europe जो है ठीक है न नाजी से free हो चुका है अब आगे का future क्या होना चाहिए इस चीज़ पर कोई ये clarity न होना भी बच्चे clearities का produce न होना भी बच्चे causes of the cold war है बच्चे ठीक है क्योंकि Russia जो था बच्चे वो ये चाहता था कि Germany में Russian forces exist करती रहे क्योंकि जितने बार भी Russia के उपर attack हुआ थे वो सारा attack Germany के तरब से ही वहा था East Europe के तरब से वहा था तो वो East Europe पर strong उनका commitment चाहिए था उसे जो ये लोग कर नहीं रहे थे तो ये भी एक reasons माना जाता है बच्चे जिसके वज़ोंसे cold war की क्या होती है starting होती है ठीक है ना और ठीक है ना और दूसरी चीज़े जो USSR था USSR की boundaries पुरे East Europe से लगती है तो USSR एक तुम बोल सकते हैं strong commitment उसको चाहिए था किन से Britain, France और USA कि वहाँ पे कैसी government form हो जो USSR के साथ friendships, relations रखेगी बच्चे तो USSR के साथ friendships, relations, capitalist government तो रखेगी नहीं बच्चे तो वो तो यही चाहता था कि इन स्टेटों में जो East European स्टेट है बच्चे यहाँ पे अगर communist government exist में आ जाती है तो उनके साथ easily मेरे के होंगे friendships, relations होंगे और फिर मैं free हो जाऊंगा कि साइड से मेरे उपर कोई attack नहीं होगा और Serbia के साइड से कोई attack करने तो आएगा नहीं तो फिर मेरी पूरी security जो है वो क्या होगे strong हो चुके है तो फिर मुझे कोई दिक्कत नहीं है लेकिन किसी in Britain, France और US ने बच्चे East Europe में बच्चे इस तरह की government form ही नहीं कि जो यह से सार के साथ friendships, relations को रखेगा और लगा कि यह लोग कुछ नहीं कर रहे है तो इसने फिर वहाँ पर communist government धीरे धीरे power के base पर communist government उसने form करना शुरूर कर दिया और इस तरीके से बच्चे यह भी एक reason है जिसको माना जाता है कि cold war की क्या होती है starting होती है clear है तो यह चीजे जर्नलिस क्या करना है ध्यान में रखना है भच्चे ठीक है अब टेक्निकली कुछ एक्सपोर्ट और स्कॉलर्ज है भच्चे वो full turn speech को ही मानते है starting of the cold war तो तुम्हें जर्नलिस पेपर में जब भी भी tick करने को मिलेगा कि cold war की starting कब से होती है तो full turn speech जो है भच्चे वो ध्यान में रखना है कि कहा है या फिर तुम यह भी बोल सकते हो भच्चे full turn speech और पोलैंड में यूएस पोलैंड में बच्चे स्टालिन ने क्या किया कॉमुनिस्ट गॉर्मेंट इस्टैब्लिश करा दिया वच्चे उसी समय पोलैंड जेंदर कॉमुनिस्ट गॉर्मेंट आ गए और यहीं से वच्चे cold war की क्या होती है starting होती है बार में पोल्डेंड अभी कॉमुनिस्ट गॉर्मेंट है या capitalist है सारी कंट्रे है capitalist होगी में जो रसिया के बहकावे में कॉमुनिस्ट तो हो चुकी थी बेलारूस भी मुझे लगता है कि liberal economic policies उसकी भी है सब सब ही है सब ने अपनी economy को liberalize कर दिया वच्चे वो जो state economy होता था जैसे communist government में क्या होती है economy जो होती है वो state के control में होती है communist system में होता है कि economy जो होगी वो state के control में होगी वो चीज़ें हर जगा 90s के बाद से बच्चे liberalize हो चुका सारी country ने liberal economic policies को हर countries ने adopt कर लिया है कोई ऐसी country world की नहीं है जहाँ liberal economic policies नहीं है सभी country हो maximum countries जो है वो liberalize खुद रसिया में भी liberal economic policies का डॉप्र पर चुका है वेच्चे मार्केट फोर्सेस पर काम करती है तो पूरी economy अब वो trade rubel में करता ही है communist country के साथ वो trade rubel में नहीं करता है मतलब state जो control economy होती है उसमें जो trade होता है जो commerce होता है और medium जो exchange होता है वो dollar ना होकर उस country के regional currencies होती है तो वो rubel में होता था अब rubel में वो किसी के साथ commerce और trade नहीं करता है वो पूरा चाहे चीन के साथ रजी है कि जो भी agreements तुम देखोगे economical अगर agreements है तो वहाँ पे rubel और dollar में ही हुआ होगा पूरा agreement अब dollar में होता है अब पहले यह होता था कि जो communist government थी यह उसे सार ने काफी कोसिस किया इन countryों को financial support देकर वहाँ के communist government को establish करने के लिए लेकिन उतना success इसे नहीं मिला इसने एक organization भी बनाए बच्चे जिसको आगे मैं कौमी फॉर्म बोलते हैं बच्चे कौमी फॉर्म जो था वो एक तरह से फॉर्मी यह organization किया गया था counter the capitalism capitalism को counter करने के लिए और फिर जितनी भी यह capitalist countries थे इन्होंने एक defense alliance भी तो फॉर्म किया phase of the first cold war बच्चे first cold war में defense alliances फॉर्म हुई ठीक है ना जिसमें आपका नाटो फॉर्म किया गया 1949 का नाटो अब्रुसेल में बच्चे North Atlantic treaty organization है बच्चे एसियन ठीक है ना एसियन defense model भी है बच्चे तुमार सीटो हो गया सेंटो हो गया बच्चे अंजुस हो गया यह बहुत तरह के defense alliances फॉर्म किया गये थे जिससे की counter किया जा सके capitalism को communism के expansion को बच्चे और capitalism को counter करने के लिए defense alliance में फिर USSR ने वर्सया को फॉर्म किया था लेकिन उतना success नहीं 1989 में वर्सया जाए वो collapse होकर खत्म हो गया बच्चे में अभी कई चीज़ें बताओं कई चीज़ें होई थी उसमें मैं एक एक प्यार आओं यहां पर चीज़ें क्लिए रहे हैं विच्चे अप्चे समी झार आओं के घगे हैंधो यहां था रहे हैं विच्चे विच्चे अगरे हैं अज़े पर चीज़ें होना प्रावदान भावदा प्रहें विच्चे साथ प्रॉश्टार हैं इसके बाद जैसे फुल्टन स्पीच के बार लचे वर्ड पॉलिटिक्स नेख चीज़ देखने कुनेते हैं जिसकों लोग टुमें डॉक्त्रीन बोलते हैं लबब 1947 में जो अमेरिकन प्रेशिडेंट टुमें है उन्होंने कॉमुनिजम्स को लिमिटेड करने के लिए एक एक अप्रोच प्रेजेंट किया जिसको टुमें डॉक्त्रीन बोला जाता है ठीक है ना मतलब जहां भी ठीक है ना जहां भी कॉमुनिजम्स जबरदस्ती आने की कोशिस करेगा वहाँ पे जो टुमें डॉक्त्रीन है यानि इसमें कैप्टलिस्ट जो कंट्रीस हैं वो क्या करेंगी कॉमुनिजम्स के साथ फाइट करेंगी कॉमुनिजम्स को क्या करेंगी कंट्रोल करेंगी तो यह चीजें जो थी बच्छे वो टुमेंट डॉक्त्रीन के थ्रू हुआ था ठीक है और ऐसा किया गया बच्छे ग्रीस में ठीक है ना और तर्की में बच्छे क्योंकि यह बालकन एग्रिमेंट हुआ था बच्छे तो ये डिसाइड हुआ था बच्चे कि जो बालकन सी है पूरा बालकन जो एरिया से बच्चे उसमें लगभग 90% एरिया जो है बच्चे वो रूस को दिया जाएगा और बाकी का जो 10% पार्ट होगा वो ब्रिटेन और फ्रांस को मिलेगा बच्चे लेकिन प्रेटिकली ऐसा बालक में कॉमुनिजम्स को क्या करना है उसके एक्सेंशन को क्या करना है कंट्रोल करना है बच्चे तो कॉमुनिजम्स को कंट्रोल करने के लिए ही बच्चे जो ट्रूमें डॉक्ट्रीन थी वो एक्जिस्टेंस में आई थी कोई इयर ध्यान में रखना है बच्चे 12 मार् तब 40 करूण डॉलर Greece और Turkey के डवल्लमेन्ट के लिए कै किया था decide क्या था कि मैं expense करूँगा पुरा expenditure जो होगा Greece के development के लिए और Turkey के development के लिए खोटी करूण होगा और ये expense होगा बच्चे defense के उपर defense के development के लिए दिया जाएगा और economical development के लिए यह चीज़े दी जाएंगे बच्चे और साथ ही बच्चे जो true man doctrine है इसमें यह भी promises किया गया बच्चे कि जो Europe है उसके पूरे freedom को maintain कराने के responsibility मेंटेन करने के responsibility होगी वह किसकी होगी उसकी होगी मतलब वहाँ पर freedom को सब्रिस्ट नहीं होने दिया जाएगा communism के तो freedom के लिए हर समय अमेरिका जो है वो आगे रहेगा तो फिर इन्होंने बाद में बच्चे यह सब नाटो उटो इन्होंने धीरे धीरे फॉम करना शुरू क प्लान है जो 1947 का है ठीक है ठीक है क्योंकि true man में ध्यान में रखना बच्चे जो Marcel प्लान है इसमें पूरे वेस्ट यूरोप को restructured करना था बच्चे reconstruct करना था और जो true man doctrine है बच्चे उसमें सिर्फ Greece और टरिकी को double up करना था बच्चे उन्हें defensive supports देने थे आम supports और economical supports थे बच्चे लेकिन जो Marcel प्लान है में पूरे वेस्ट यूरोप को double up करने की बात की गई थी बच्चे कि पूरा वेस्ट यूरोप जो है वो double up किया जाएगा बच्चे पूरी तर से क्योंकि second world war के बज़े से ना पूरा का पूरा वेस्ट यूरोप में एक economical crisis situations create हो चुकी थी balance पेमेंट issues हो रहे थे ठेक न economical development एकदम zero हो चुका था economic को दुवारा से वहाँ start करने थी economic run करना शुरू कर तो उसके लिए जो पूरा financial support West Europe को मिला था बच्चे वह अमेरिका government में ही बच्चे मार्सल और यह एक foreign secretary है जॉन मार्सल जो है यह foreign secretary है यह चीज विध्यान में रखना और इसमें यह decide हुआ था कि लगवर three to four years मतलब ठीक ना मतलब 1947 से लेकर यह decide हुआ था कि 51 तक तीन चार साल तक अमेरिका जो है वो क्या करेगा support करता रहेगा West Europe को और वेस्ट उरोप में जो भी situations थी वो काफी मतलब bad ही situations थी वहां पर जैसे economical crisis पूरी तरह से economy stop हो चुकी थी export import zero हो चुका है बच्चे social और political crisis start हो चुका था बच्चे मतलब racial discrimination हो रहा है बच्चे political stability है नहीं तो political stability form करना है social development करना है economical development करना है इनी सभी crisis को save करने के लिए बच्चे marsal plan जो था वो लाया गया था रुच्चे और दूसरी marsal ने marsal plan में john marsal ने बिद्दम clear किया कि हमारी कोई लडाई है किसी ideology से नहीं है हमारा purpose है poverty से fight करना hunger से fight करना ठीक है न instability से fight करना हम इसके लिए West Europe को support कर रहे हमारी कोई लडाई किसी ideology से नहीं तो कहीं नहीं कहीं वो भी अपने आपको defendी कर रहे थे ठीक है न क्योंकि अगर आप किसी को support करते हैं तो कहीं नहीं कहीं उस support के वजह से वो country आपको किसी भी situation में favor करेगी for a future अभी तो नहीं कर सकती लेकिन future में तो आपको favor करेगी क्योंकि आपने उसके उपर ऐसान किया है तो simple सी बात है कि वो country जो है बच्चे वो अपने self-independency से compromise नहीं करेगी तो कहीं नहीं कहीं आपको एक time के बाद क्या करना शुरू करेगी support करना शुरू करेगी केकिन यह कहने वाली बात है बच्च बच्चे जो मार्सल योजना था बच्चे इसको European recoveries program बोलते हैं तो paper में यही पूछा जाएगा कि European recoveries program जो है वो start किसमें किया था तो वहां पर मार्सल प्लान तुम्हें ध्यान रखना है बच्चे और लगवा 5.3 billion dollar जो था वो expense किया गया था बच्चे उस पूरे economic ठीक है इसके बाद बच्चे तुम एक situation से देखते हो बच्चे वह है कौमनी फार्म बच्चे इसको मैं रफ कर रहा हूँ अब जब भी questions पूछेंगे बच्चे अगर इनसे questions आता है बच्चे तो थोड़ा सा डेख और जो objective है वही ध्यान रखना है बहुत ज़्यादा deep में subjective तो है नहीं तो paper में economic recovery programs ठीक है न किस foreign secretaries के tenure में start किया गया था या economic recovery program का objective क्या है बस इतना तुम्हें ध्यान में रखना एक है कौमनी फॉर्म बच्चे अधिक है यह कौमनी फॉर्म जो है बच्चे यह यह से सार के थरूफ फॉर्म किया गया था ठीक है ना ठीक है इस कौमनी फॉर्म को हम लग जनरीस बोलते हैं बच्चे कौमनिस्ट इनफॉर्मेशन ब्यूरो बच्चे इसको ना कौमनिस्ट इनफॉर्मेशन ब्यूरो बोला जाता है बच्चे यह जस्ट मारसल प्लान के साथ ही स्टार्ट हुआ था बच्छ जब मारसल प्लान स्टार्ट के आगया था बच्छे, उगोसलावी का बिल ग्रेड नोट्स में नहीं है, तभी लिख लो उसको उसी page पर नहीं है notes में होका रुक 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 रुक, जो पीडिया बेज़ी कायी गया गया न शेक्षणाम आरहा है उसमें सेंटर्ल ट्रीटी आफ और्गनाइजेशन से बच्छे अंजूस है फुल्टन स्पीच है बर्लीन वाल है बच्छे कोरियन वार है वियतनाम वार है बच्छे हंग्री रिवलुशन से चेकोसलावी का है बच्छे वर्सया पैक्ट है 1955 का क्यूबा मिसाइल है स्वेच का नाल है बच्छे यह चीज़ है बच्छे ठेक न तो यह जो कौमी फॉर्म है बच्छे ठेक न है कमिनिस्ट इन्फॉर्मेशन्स वीरोस जैसे ही मार्सल प्लान स्टा है और जो तुम्हारा इस्ट इउरोप था बच्छे यहां पे कंफ्लिक्ट स्टार्ट हो गया बच्छे क्योंकि वेस्ट इउरोप को बच्छे एकनोमिकल सपोर्ट तो मिलेगा बच्छे तो यह कंट्री जब इकनोमिकली डबलब्ट करेंगे न तो यहां के लोगों को लने की कोशिस करते हैं बच्चे तो यहां पर political जो situations है बच्चे वो change हो सकती है और वो अगर political situation change होती है बच्चे तो USSR के लिए फिर securities problem क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा तो ऐसा क्या किया जाए जिससे कि East Europe के लोग West के तरफ move न करें तो यहां पर क्या हुआ था बच्चे कौमी फॉर्म में USSR ने इस्ट European countries के साथ treaty किया बच्चे related to trade and economy बच्चे कौमी फॉर्म के अंदर इस्ट एउरोप के साथ USSR यह इस्ट एउरोप की जो countries थी बच्चे उनके साथ इस्ट एउरोप countries और SSR के बीच में बच्चे treaty sign की गई जिससे कि commerce और trade स्टार्ट हो तभी यह country वेस्ट एउरोप के तरफ अपना ध्यान क्या करेंगी हटाएंगी और एक तरीके से हम चीजों को क्या कर सकते हैं रोक सकते हैं बच्चे यानि जो कौमी फॉर्म है बच्चे यह इस्ट एउरोप के communist parties का organization बच्चे जितनी भी इस्ट एउरोप में government थी बच्चे उनका common जो political platform है बच्चे उसी को कौमी फॉर्म बोलते हैं बच्चे कि कर दो एचा एच्चे जो क्यों कि यह ज्यां कि रहना यहां ता कौमी फार्म समझ में आठा है इसके बाद है बच्चे तुमारा दबरी ब्लॉकेड ठीक न? नेक्स्ट जो है बच्चे इसमें है बरलीन ब्लॉकेड ठीक न? बरलीन ब्लॉकेड है बच्चे अ चीघ को टीज अ ब्रिन आसा इंचली कि अहुंता कि जो जर्मनी था वोग्चें जर्मनी जब हार चुका बच्चे तो इसको four parts में divide कर दिया गया हारने के बासे जो भी उस समय की winner countries थी बच्चे उन्होंने इसको four parts में divide किया तो west के तीन parts को मिला के बच्चे Germany का unifications किया गया बच्चे ठेके ना, west, क्योंकि बाखी country नहीं आई, उस पूरे जो जर्मनी का जब division हुआ तो उसमें west जो countries थी मतलब Germany, Britain, France इस तरह के countries नो उसको occupy करने के लिए तो बाद में बच्चे 1949 में बच्चे वो जर्मनी का जो west तीन part था मतलब four parts उसमें से तीन part को मिला के unification करके बच्चे ठेके ना, unifications करके बच्चे जर्मनी का क्या किया क्या फार्मेशन किया गया 1949 में बच्चे जर्मनी का 1949 में फार्मेशन तो हो गया जर्मनी जो बर्लीन है बच्चे उसका ब्लॉकड करने के पीछे रीजन्स ये था बच्चे कि जैसे ही west यूरोप में economical reform सुरू हुए बच्चे वैसे ही west यूरोप में क्या हुआ ना बच्चे उन्होंने एक नई currencies introduce करा दी जिसको demark बोलते हैं एक नई currencies आती है बच्चे जिसको demark बोला जाता है जो west यूरोप में चलनी शुरू हुए मतलब पूरा trade और economy जो है तो उस समय सोवियत संग का control है बच्चे सोवियत union जो है वो जर्मनी को control कर रहा था उसने क्या कर दिया बच्चे west Berlin को west Berlin जाने का जो route था बच्चे जो roadway connectivities थी उसको उसने क्या कर दिया stop कर दिया और यहीं इसी situations को बच्चे Berlin blockade बोला जाता है क्योंकि आप इस बर्लिन से ही आप west Berlin में जा सकते हैं दूसरा कोई route नहीं था तो अब इस बर्लिन में लोग वेस्ट बर्लिन में लोग जाए न commerce और ट्रेड के लिए तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा roadway connectivities को stop करना पड़ेगा roadway connectivities जो थी roadway जो communications था बच्चे उसके उपर restrictions लगया गया और 15 जून 1948 को बच्चे पूरी तरह से roadway जो roadway connectivities की roadway connectivities and roadway transportation को stop किया गया बच्चे 15 जून 1948 को और 24 जून को पूरी तरह से railway connectivities को cut out कर दिया गया और यह जैसे ही cut ता है बच्चे इसी situations को लोग बच्चे Berlin Blotted Vault है बच्चे यानी Soviet Union ने ठेक है ना पूरी तरह से west और east Berlin को चारो तरफ से क्या कर लेता है गया लेता है चारो तरफ से उसको अपने control में लेता है सारे roadway connectivity जो थी वो stop हो चुकी थी कोई east से west में नहीं जाएगा बच्चे तो यह situation स्थोड़ी सी तुम लोग को ध्याम में रखना है बच्चे एक चीज ध्याम में रखना है बच्चे दूसरी चीज है एक बर्लीन ब्लॉकेट समझ में आगया बच्चे दूसरे है बच्चे इगो Slavica become a non-aligned बच्चे जो इगो Slavica था न बच्चे इसी के country में headquarter है इसी का क्या हो जाता है पार्ट बन जाता है तो इसलिए भी एक message यह जाएगा बच्चे कि जो कौमी form है बच्चे communist information जो ब्यूरो है इनमें खुद में unity नहीं है यहां से खुदी members जो है वो धीरे-धीरे करके क्या हो रहे है निकल रहे है ठीक है तो इगो Slavica जो था बच्चे ठीक है न क्योंकि इस जो इगो Slavica था बच्चे इगो Slavica जो है वो इसलिए स्टालिन से नराज था ति स्टालिन के द्वारा जो रसिया में लैंड रिफॉर्मिंस लॉल आया गया था ना उसका बहुत लोगों ने क्रिटिसाइज किया था, उसलिए तुम देखोगे बच्चे कि माओ जो है वो भी स्टालिन को काफी क्रिटिसाइज करता है बच्चे लेनिन को क्या कहता है कि इन्हों ने जो मार्क्स के आइडियाज थे उसको purely implement नहीं किया है. Marx, Lenin ने किया था, sorry Lenin ने ये चीज़ नहीं जो land reformants शुरू हुए थे बच्चे, ठीक है न, land reformants तो Stalin के समय में भी हुए थे, land reformants जाए न, वो Lenin, Stalin के समय में हुए थे बच्चे, जो land reformants शुरू हुए थे, रसिया में या जो communist countries थे बच्चे, उनमें, वो Lenin के समय, Stalin के समय होते हैं बच्चे, और सिर्फ land reformants को लेकर, Stalin और Tito में बच्चे, जो इगो-सलाविका का head है बच्चे, Tito, उनमें कई चीज़ों को लेकर conflict थी, मेन उसमें से जो था बच्चे, वो land reforms था बच्चे, ठीके न, land reforms था और Stalin के समय बच्चे, यहाँ पर तुम अगर देखोगे बच्चे, चीन में कौन आ रहा है, Mao आ रहा है, Mao जेडांग आ रहा है बच्चे, तो actually जो Mao है, वो खुद अपने आपको बोलता है कि मैं मार्क्सिस्ट लेनिनवाद हूँ बच्चे, मतलब मैंने मार्क्सवाद को बहतर तरीके से implement किया है, जो Stalin ने उसने proper तरीके से Marxism को implement ने रहा है, इसने तो किसानों की जमीने चीन लिए, इसने किसानों के rights को suppressed किया है, बहुत सारी चीज़ें, जो है, वो Marx के इत्रों बोली जाती है बच्चे, तो ये चीज़ भी थोड़ी से ध्यान में रखनी है बच्चे, ठीक है, और दूसरी चीज़ें बच्चे, टीटो ने सीधा मना कर दिया कि वेसे सार जो कहेगा मैं उसको मानूंगा नहीं, ठीक है न तो USSR और जो इगो सलाविका था बच्चे, वहाँ पे एक तरह से, चीज़ें जो हैं बच्चे, वो create होने शुरू हो जाती हैं बच्चे, क्योंकि जो इगो सलाविका था बच्चे, वो ये चाह रहा था कि मुझे internal affairs और मेरी जो foreign policies है, उसमें हमें एक independencies चाहिए, उसमें USSR का involvement हैं नहीं होना चाहिए, जो internal affairs है, मतलब हर country में कुछ internal issues होते हैं, तो वहाँ की government चाहती है कि जो internal problems हैं, उसको reduce कौन करें, वहाँ की government करें, उसमें भी USSR involved हो रहा था, ये चीज़ टीटो को समझ में नहीं आ रही थी, टीटो को बहुत ये चीज़ें ठीक निला, दूसरी च policies में उसे क्या चाहिए थी, एक independence चाहिए थी, क्योंकि जब आप किसी पोल के part होते हैं बचे, तो आपको ये foreign policies उसी पोल का जो leadership जिसके control में होता है, उसी के direction में आपकी पूरी foreign policies decide होती है, आपके पास independence is total खतम हो जाती, तो ये युगोसलावी का जो था बचे, उसको independent foreign policies, right जिसमें USSR का कोई रोल नहीं होना चाहिए, जिसे हम, जिसे PL480 अमेरिका इंडिया को दे ही रहा था, कोईड़वार के बाद जब खतम हो जाता है, इंडिया जैसे ही free होता है, तो foods grain में PL480 जो है बचे, वो अमेरिका से ही इंडिया को मिल रहा था, वो इसी base पर अम capitalist model को क्या करेंगे, implement करेंगे, क्योंकि एक support के वज़े से आता है, ने कि चलो नहीं, ये model ही हम क्या कर लेते हैं, adopt कर लेते हैं, लेकिन PL448 लेने के बाद भी हमने socialist model और mixed economic model को adopt कर लिए, उसने बंद कर दिया, रसिया के साथ हमारे उतने relations रहतर नहीं थे, क्योंकि समझ में नहीं आ रहा था ने, कि हम सही में socialist हैं या नहीं है, ये भी तो doubt में था ना, क्योंकि mixed economics का कोई culture होता नहीं था, या तो state economy होगी, या market economy होगी, दो ही तो economy थी, ये काया गिने भे हमारे जो economy है, वो mixed है, नहीं है, नहीं है, हमें ये तो समझ में नहीं आते, mixed क्या होता है, ठ कभी भी स्टालिन में, जब तक स्टालिन जिन्दा था है, उसके बीच में अगर तुम देखोगे, इंडिया और रसिया रिलेशन्स अच्छे नहीं है, उसके मरने के बाद इंडिया और रसिया रिलेशन्स खुर्षवे के समय से खीक होने शुरू होते हैं, जब तक स्टाल तो जो तीटो था उसे क्या चीए था पॉलिटिकल फ्रिडम चीए था पॉलिटिकल लिवर्टी चीए थी वह स्टालिन के अंडर रहकर काम नहीं करना चाहता था उसने क्या कर दिया अपने आपको ठीक है कौमी फॉर्म से क्या कर लिया बाहर कर लिया और नैम का क्या हो गया पार्ट हो गया बच्छे कुस टाइम के बाद फिर यह सब नैम से निकल गए तो इसी लिए बच्चे नैम को ना बहुत सारे एक स्कॉलर जो है उसको ऑपुर्चुनिस्ट इस्टूशन से बोलते हैं जहां ऑपुर्चुनिटीज मिलती यह सब चले जाते हैं इनका कोई पॉर्ण पॉलिशी डिर्कली एंडिर्कली अफेक्ट होगी ही होगी मेंबर बनते ही बच्छे बाद में आप यूएस के साथ आपके हो गया रिलेशन्स अच्छे बच्छे तो नैम का कोई इंपोर्टन्स ही नहीं रह गया आपने बोला कि मैं किसी भी पॉल का पार्ट नह मैं ना तो नाटो का मेंबर बनूगा नहीं नाटो का भी मेंबर नहीं मैं बनूगा और नहीं मैं वर्षया का मेंबर बनूगा आप उनहीं कंट्रियों के साथ क्या कर रहे हैं According to situations, आप treaty sign करते हैं, इसलिए क्या जाता है, तो इंटरनेशनल politics में कोई भी चीज़ पर्मान्नेंट नहीं होती है, always change होता रहेगा, आज जो आपका दुस्मन है, वो कल दोस्त हो सकता है, और जो आपका दोस्त है, वो कल दुस्मन भी हो जाएगा, तो कोई भी चीज़ politics में पर्मान्नेंट नहीं होता है, और जो आपके पडोसी में है, उसका कोई दूसरा option भी नहीं होता है, alternatives नहीं होते हैं, जो neighbors हैं, वो रहेगा ही रहेगा, अब आपको देखना है कि उसके सब कैसे relations को maintain करना है, बच्छे, तो ये टीटो की कहानी है, मोमेंट बनता है, ठीक है न, और जो non-aligned moment है, ठीक है न, जो 9061 तक अगर हम देखते हैं, बच्छे, तो non-aligned moment proper तरीके से, ठीक है, establish अपने आपको कर लेता है, और फिर तुम देखो, चीन खुद इसका member है, non-aligned moment है, बच्छे, और 9062 में वार कर देता है, तो इसलिए भी बच्छे, name को लेकर बहुत सारे questions rise होते रहते हैं, ठीक है, तो आपको ये ध्यान में रखना है, बच्छे, ठीक है, जो कौमी फॉर्म थी, बच्छे, वो 25 अक्टूबर 1947 को फॉर्म की गई थी, establish किया गया था, बच्छे, और 11 अप्रैल 1945 को युगोसलावी का जो था, बच सोवियत ग्रूप का मेंबर बनता है, बच्छे, और कुछ टाइम के बाद ही, ठीक है न, 28 जून 1948 को युगोसलावी का कौमी फॉर्म से अपने आपको एग्जिस्ट कर लेता है, ठीक है न, मतलब 28 जून 1948 में युगोसलावी का जो है बच्छे, वो अपने आपको वहां से है, अब नहीं है, जो उस तूटके तो उस कई बढ़ गहनों से तो इस लावी का तूट यह, उस में से मेरिक लगता है कुछ तो चेक रिपबल अलागर यह सारे तूटे होंगे बच्छे, यह बीच में ही मतलब USSR के हां मतलब तुम स्वेज कैनाल और मतलब नायम मतलब यह सेवेंटीज के आसपास यह सब कॉलाप्स हुए हैं बच्छे 1989 के आने के बाद USSR से बहुत सारी कंट्रीज बाहर निकल कर बच्छे, उन्होंने CIS का फॉर्मेशन किया Commonwealth Independent State है बच्छे, वो सारे के सारे जो USSR के मेंबर्स थे बच्छे इसके बाद तुम्हारा North Atlantic Treaty Organization है बच्छे, जिसमें तुम्हारा अमेरिका अप्रेल 1949 में नाटो का फॉर्मेशन होता है बच्छे, ठेक है North Atlantic Treaty बच्छे, वो 1949 में फॉर्म किया जाता है बच्छे, जिसमें अमेरिका और इसके supportive countries बच्छे, खास्त और से West European countries है बच्छे, ठेक है बच्छे और एक तरह का यह defense treaty है बच्छे, ठेक है यह treaty है related to defense यानि अगर West Europe के किसी भी country पर अगर attack किया जाता है बच्छे या West country के ऊपर कोई non-member country अगर attack करती है बच्छे, यह सभी country उस country के against मिलकर वार लड़ेंगी बच्छे, ठेक है नाव, और जहां भी freedom, human rights का exploitation हो रहा है बच्छे, या human freedoms को suppressed किया जाएगा बच्छे, जहां पर genocide जैसे issues देखने के मिले में वहां पर NATO जहां वो interference करता है बच्छे, ठेक है नाटो का interference होना शोरी हो जाता है बच्छे, उन उन जगह पर तुम duration है बच्छे, वो 50 years था बच्छे मतलब तो rectify करके नहीं आगे treaties को increase कर दिया है बच्छे इसमें बच्छे collective defense support दिया जाता है एक तो यह और social economical cooperation यह दो चीज़े काम करते हैं बच्छे social economical cooperation के लिए यह काम करेंगे और दूसरा बच्छे ठीक है objective में अगर पूछता है बच्छे तो defense corporations है बच्छे तो दो चीज़ें धिहान में रखना है बच्छे उनके तुरू defense ठीक है और जो नाटो है बच्छे एक्चली यह नाटो एग्रिमेंट जो है बच्छे यह 1949 का है और founding जो member है बच्छे इसमें 12 है ठीक है और agreement sign कहां पर हुआ है Washington DC है ठीक है नाटो 1949 founding member 12 और जो agreement sign किया क्या था ठीक है ठीक है और इसमें पूरे Europe की securities की responsibilities नाटो के पर है बच्छे और नाटो में सबसे बड़ा जो contributor है बच्छे वह इस डुनाल ट्रम्प इसे चीज़ का विरोध़ी का रहा था ठेकिन क्योंकि यह सबसे ज़्यादा contribute करता है इसके अंदर सबसे ज़्यादा contribution जो है बच्छे यूस का है बाकी country के comparison में बच्छे और एक चीज़ और ध्यान में रखना है बच्छे 1952 में बच्छे 1952 में बच्छे NATO का 파र्ट तरकी भी हो गया था और ग्रीष भी बच्छे तरकी और ग्रीष करते एं 1955 में ग्रीष और तरकी आते हैं बच्छे और 1955 में विस्ट जर्मनी जो है इसका पार्द वित गाता है एक्चली यही जर्मनी है, फिस्ट जर्मनी आचा है. और जैसे नाटो जैसे जो और्गनाशन फोर्म होते हैं यह फोर्म होपाते हैं, दो यही आचार का आर्टिकल 51 है बक्चा, आर्टिकल 51 के वज़ा से Regional Organization के फ़ॉर्मनेशन हो सकते हैं. तो जो आर्टिकल 51 है वो काफी support करता है form of the regional corporations organizations बच्छा जाए वो economics से related organizations हो या फिर politics से related organization हो उनका एक तरह से क्या हो जाता है formation हो जाता है clear है क्यी चीज़ा है हुआ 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 है दो और सिच्वेशन्स हैं जो हमें ध्यान में रखना होता है जो काफी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स है एक तो चाइनिज रिवलूशन्स और दूसरा है कोरियन वार इस दो प्रॉब्लम्स ने क्या किया बच्छे पूरा का पूरा इस्ट और वेस्ट यूरोप के रिलेशन्स में ने काफी बड़ा चेंज लाया बच्छे यानि कोल्ड वार की स्टार्टिंग कहां होई बच्छे एरोप में होई और चीन जो चाइनीज रिवलूशन्स था बच्छे और जो कोरियन वार था न बच्छे उस कोल्ड वार को एसिया में लाकर सेट कर दिये ठीक है न क्योंकि तुम देखोगे बच्छे कि 1949 से लेकर 1949 से ले लेते हैं बच्छे और 1950 में दू सबसे बड़े अभी तक अमेरिका ने अपने आपको लिमिटेट करके कहां तक रखा थे उरोप तक और जनलिस इसके पास से क्या हो जाता है बच्छे और इस पिरियेड में बच्छे अभी तक तो कोल्ड वार में सिर्फ अमेरिका और एंटरेर करना पड़े जाता है जो जिसके लिए जनल से पिश रूशन स्फिर्फ ने चीन में कि अच्छिजव चल रहा था और civil war जो चल रहा था भच्छे, ठीक है ना, जो civil war चल रहा है भच्छे, 1949 में चीन में civil war शुरू हो चुता था भच्छे, 1949 में civil war है भच्छे, और उसमें जनली जो civil war शुरू हुआ था भच्छे, उसमें काई सेख और माओ जडांग के भी चल रहा था भच्छे, और फाइनल में लैंड को छोड़ कर वच्छे ताइवान क्या होना पड़ता है सिठोना परता है वच्छे ठेक है न और अमेरीका का काफी सपोर्ट था वच्छे काई से एख को लेकिन उस सपोर्ट के बाद भी काई से जीत नहीं पाया था वच्छे माौ जे डांग से बच्चे ठेक है और उसे में लाइंड से भाग के बच्चे ठेक है ना कहा पहुंचना पड़ा ताइवान और ताइवान में तुम जाओ आप उसे लड़ नहीं सकते हैं चाइना बहुत पावरफुल एक रहा चोटे मोटे कंट्री जो तीन थकपड मारके आपको कंट्रोल में कर लेगा हो हौंग कांग को पीट पाट के अपने कंट्रोल में कर लेगा और कोई कंट्री बचाने आएगी नहीं ठेक है ना तो वह के हावने का मेंन रीजन था कि उसके डियूरिंग जब हो हैड था चाइना का बच्छे चीन का है उस समय करप्शन कापी बढ़ गया बच्छे और करप्शन बढ़ने के बज़े से जो माओ ने रेड आर्मी फॉर्म की थी बच्छे उसने इसली क्या कर दिया काई से को हरा द फॉर्मली पीपल्स रिपॉब्लिक आप चाइना अपने आपको इस्टाब्लीश तो कर लिया लेकिन अमेरिका ने उसे मननेता नहीं दिया सबसे पहली जो कंट्री थी बच्छे जिसने चीन को एक नेशन स्टेट के तोर पर अप्रूब्ड किया वह इंडिया के वचố जो एक नौन कॉम्मूनिस्ट कंट्री से इसने चीन को एक तरह से क्या कर रहा है एक कंट्रीज का स्टेटस दे रहा है बच्छे कि आप एक कंट्रीज हैं के के ना और लगभग बच्छे लगभग 90-70 तक 20 साल तक बांगलो 90-70 में जाके पिंग-पॉंग डिप्लोमेसी सुरू होती है और फिर उस पिंग-पॉंग डिप्लोमेसी में अमेरिकन टेवल टेनिस टीम जो है बच्छे वो चाइना आती है और फिर वहां से यूएस और चीन रिलेशन्स पोड़े से ठीक होने शुरू होते हैं बच्छे उससे पहले कॉम्मुनिस्ट गवर्मेंट को उसने माननेता ही नहीं दिया मतलब कोई भी 1949 से लेकर 70s तक मतलब इंडिया पागिस्तान जो 1971 का वार हुआ तो तीनों की एक कॉर्परेशन देख सकते हो जिसमें पाकिस्तान को सपोर्ट करने में अमेरिका भी है जी आइना भी था उसके बाद भी 1971 का वार जो पाकिस्तान चीट नहीं था ठीक उतने सपोर्ट के बाद भी बच्छे त ठीक है और ठीक है और पिपल्स रिपोब्लिक आप चैना को बच्छे जो पिपल्स रिपॉब्लिक चाइना है बच्छे जह पिपल्स रिपउब्लिक चैना है1970's तख बच्छे 71 तक मान कर चलो बच्छे कि People's Republic of China को General Assemblies का Member ही नहीं होने दिया इंडिया मतलग People's Republic of China को US ने बच्छे US जो था United State of America ने बच्छे General Assemblies का Member ही नहीं होने दिया ठेक है Taiwan के पास ही Memberships थी बच्छे और Taiwan के पास ही विटो पावर था Security Council के पर्मानेंट में विटो पावर जो थी बच्छे वो ताइवान के पास थी जब 90's सेवेंटी स में अमेरिका और US रिलेशन्स बहतर हुए बच्छे तो फिर क्योंकि अपने विटो का ही यूज़ करके General Assemblies का Member चीन को बनने नहीं दिया और जब रिलेशन अच्छे हो गया बच्छे तो अपना विटो वापस ले लिया चीन जो है General Assemblies का Member बन गया और उधर पर्मानेंट का Member में ताइवान को हटा के People's Republic अब चाइना को क्या किया गया था चागती है तो यह चीज़ भी थोड़ी से तुम लगपद हैं में रखना है बच्छे ठेकना तो यह तो हमने देख लिया अब में देख कोरेयन रिवू जैसे ही बच्चे जपान पॉल्डवारऌ जपान जो है second world war हारता है तुरण्थ utter korea में क्या हो जाता है बच्छे political instabilities क्या हो जाती है ये create हो जाती है जपान के हारते ही second world war में वैसे ही korea में generalist क्या होता है बच्छे, political instabilities create होती है और 38-degree parallel पे north और south korea को क्या करती है जाता है दिवाइड कार तो questions paper में यही पूछा जाता है paper में बच्चे कि जो Korea है इसको कितने degree parallel पे हम क्या करते हैं divide करते हैं बच्चे तो 38 degree parallel पे जो है बच्चे नॉर्थ और South Korea के बीच में division किया जाता है ठीके ना और जो यह division होता है बच्चे यानि जो North Korea है बच्चे ठीके ना आज भी North Korea है और जो South Korea है बच्चे ठीके ना उसको support count कर आई इस तो अब भी भी तुम देखोगे South Korea में मतलब 1945 के बास से वहां पर market economy आ चुकी थी बच्चे पूरी तरह से वहां पर capitalism सा गया यहां पर तो dictateships चली रहा था आज तक वहां पर dictateships ही यह तो कोई थास वहां पर development हुआ नहीं मतलब ठीक है ना और कोशिस यह भी किया गया बच्चे के North Korea में एक elected government हो उसके लिए UN ने काफी कोशिस भी की थी और अपने लेवल पर election commissions भेजे गये थे North Korea में लेकिन उसको लोगों ने accept ही नहीं किया तो वहां पर election ही नहीं हो पाया बच्चे तो इस तरह से और जिसे हम लोग जनलिस्स ठीक है ना पीपल्स डेमोक्रेटिक रिपॉब्लिक आप कोरिया बोलते हैं बच्चे ठीक है ना और 1949 में बच्चे अप्टूबर 1949 में चीन में communist government पर जो हो क्या हो जाती स्टाविश हो गाती है लग इसी क्या आसपास यहां पर दोनों जगा पर government पर जाहें बच्चे वह क्या होती है स्टाविश होती है तो यह चीज ध्याम में रखने है बच्चे नहां तक अभी और भी चीज़ें कोल्डवार में बच्चे हुई है तो अगली क्लास में दो कर रहे हैं कोई दिक्तत कुछ पूछना होता दृष्टा समझने है बच्चे अब जो तुम्हारे पास नोड्स है बच्चे उसने कोईटनी स्पीच भी है बर्लिन वाल भी है और कोरियन वार भी है ठीक है ना एक हम लोग को भी अतना वार करना है ठीक है और हंगरी रेवलूशन्स भी पॉलिशी देखने ना अच्छे की जब भी पूछे जाएंगे यहर और डेट की पूचा जाएगा तो यहर और डेट थोड़ा सो तो तहीं याद करके रखना पर दो नहीं रखोगा नहीं वहलें पड़ने ही पड़ने ही अगर याद नहीं हुए और ऑब्ग्टिप क्लियर नहीं आ उसके बच्चे तो प्र Ég átti þér, hún er kænti á tók. En hún er í orðinni á að brjóða á þessi. Menni, á hún er þá í þess að brjóða? Hún er alveg að vastu til ándað. HeimshGað er hann, við erum dagur. Mér lekkert nátt þess að heit þetta að finna, ljóða. Þar byrjaði hann! झाल झाल झाल